Hi friends, welcome to my channel cook with Upasna. आज हम बनाएंगे स्पेशली बच्चों लोगों के लिए। अक्सर बच्चे ले चिप्स ऐसा ही खाते हैं। आज उसी चिप्स से हम बनाएंगे हेल्दी snacks जो बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाली है, एक ट्विस्ट के साथ। तो चलिए फिर बनाते हैं। सबसे पहले हम स्टफिंग रेडी करेंगे। उसके लिए हम प्याज लेंगे। आपके फ्रिज में जो भी सब्जी है वो डाल सकते हैं। टमाटर, बारीक कटा हुआ शिमला, थोड़ी सी धनिया पत्ती। अब इसमें डालेंगे पिज़्ज़ा पास्ता सॉस और एक चम्मच मेयोनीज़। अब हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच ऑर्गेनो। आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे चिली फ्लेक्स नहीं डाल रही हूँ, बच्चों के लिए बना रही हूँ। और नमक स्वाद अनुसार। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब एक पैकेट लेज लेंगे। अब इसे क्रश कर लेंगे इस तरह से। अब ये चिप्स क्रश हो गया है। अब हम स्टफिंग में डाल देंगे। ध्यान रहे कि चिप्स को बहुत ही बारीक क्रश ना करें। अब ये स्टफिंग में हम चिप्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब ये स्टफिंग रेडी हो गया। अब ब्रेड लेंगे। मैं यहाँ पे तीन ब्रेड ली हूँ, इसके एजेस काट लिए हैं। आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। मैं लेयर सैंडविच बना रही हूँ, इसलिए तीन ब्रेड ही लेना है। अब इसमें टोमेटो केचप लगाएंगे इस तरह से। एक ही साइड लगाना है, दोनों साइड नहीं लगाना है। अब इसी तरह हम बाकी का भी ब्रेड में लगा लेंगे तीनों में। अब हम एक ब्रेड लेंगे और उसके ऊपर इस तरह से स्टफिंग को लगा लेंगे। पूरी फैला के लगाएंगे और इसके ऊपर हम दूसरा ब्रेड लगाएंगे इस तरह से। अब इसके ऊपर हम तीसरा ब्रेड लगाएंगे। अब ये सैंडविच रेडी हो गया है। अब इसे हम सेक लेंगे। अब हम एक तवा गरम करेंगे, उसमें थोड़ा सा बटर डालेंगे। आप चाहें तो घी से भी सेक सकते हैं। अब ये बटर अच्छे से लग गया है। अब इसमें हमने जो सैंडविच रेडी करके रखा था, अब उसे इस तरह से डाल देंगे और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। अब इसे एक साइड थोड़ी देर सिकने देंगे। जब एक साइड सिक जाएगा तो इसे पलट लेंगे।
अब इसे हम पलट लेंगे और दूसरे साइड भी थोड़ा सा बटर लगा लेंगे इस तरह से। और दोनों साइड गोल्डन होने तक अच्छे से सेक लेंगे, क्रिस्पी होने तक। अब ये दोनों तरह से सिक गया है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब मैं आपको इसे कट करके दिखा रही हूँ। अभी आप देख सकते हैं कितनी यम्मी और टेस्टी लग रही है देखने में। आप इसे जितना भी हेल्दी बना सकते हो, आप इसमें कॉर्न भी डाल सकते हो। बच्चों मानो खुशी से उछल ही पड़ेंगे। है ना एकदम मज़ेदार रेसिपी। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।